दोस्तों स्वागत करता हूं आपके अपने channel Prabhat Tiwari study IQ पे। TGT PGT भर्ती 2021 की परीक्षा के बाद दोस्तों अब आप लोगों की जो नई TGT PGT भर्ती आने वाली है केबीएस के अंतर्गत, उसके बारे में दोस्तों आज चर्चा करने वाले हैं कि क्वालिफिकेशन क्या रहेगा दोस्तों, इसमें कौन कौन सी डिग्रियां जरूरी होती हैं और कितने परसेंटेज होते हैं और आपकी एज लिमिट क्या होती है। और दोस्तों हर टॉपिक के बारे में चर्चा करेंगे। उससे पहले रिक्वेस्ट है कि आप लोग चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना। और दोस्तों मैं आपको बताऊंगा कि केबीएस की भर्ती आपकी कब आने वाली है, तो प्लीज़ यार चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन दबाना, जिससे आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक समय समय तक पहुंचता रहे। दोस्तों मैं सबसे पहले बात करता हूं केबीएस की जो पीजीटी की भर्ती आएगी इसमें क्या होगा। सबसे पहले आपको बताना चाहता हूं इसमें आपका पीजी अनिवार्य है, ठीक है, यानी पोस्ट ग्रेजुएट होना चाहिए। सेकंड नंबर दोस्तों आपका बीएड अनिवार्य होना चाहिए, ठीक है, सेकंड नंबर पर आपको बीएड होना चाहिए अनिवार्य। थर्ड नंबर दोस्तों इसमें आपकी एज की जो क्राइटेरिया है 18 से 40 साल, ठीक है, मिनिमम 18 और मैक्सिमम आपकी 40 साल होनी चाहिए। अब कुछ लोग पूछ रहे थे कि क्या सर इसमें सीटेट अनिवार्य होता है, तो जी नहीं दोस्तों, इसमें बिल्कुल आपका पीजीटी में सीटेट अनिवार्य नहीं होता। बस आपको इसमें मिनिमम 50% के साथ पीजी डिग्री होनी चाहिए और आपका बीएड भी 50% के साथ होना चाहिए, ठीक है। चलिए दोस्तों अब बात कर लेते हैं आप लोगों की केबीएस की टीजीटी की जो भर्ती आती है, इसमें दोस्तों आपको बैचलर डिग्री 50% के साथ दोस्तों आपका बीएड भी नेसेसरी होता है। और सबसे बड़ी बात दोस्तों इसमें क्या होता है, इसमें आप लोगों का यहाँ पर सीटेट भी अनिवार्य होता है। तो आप लोगों को ध्यान देना है दोस्तों, टीजीटी में आपका सीटेट अनिवार्य है। और टीजीटी की आयु सीमा की बात करें तो दोस्तों टीजीटी की केबीएस की भर्ती आती है, इसमें आयु सीमा की गणना दोस्तों 18 से 35 साल तक की जाती है। तो जिनका यहाँ पर सिलेक्शन नहीं हुआ दोस्तों, ये आप लोगों के लिए बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है कि आप लोगों की भर्ती आ रही है केबीएस की। और ये केबीएस की भर्ती दोस्तों 5 दिसंबर के बाद दोस्तों आपको देखने को मिल जाएगा ऑफिशियल साइट पर, ठीक है। ये बड़ी अपडेट थी। अगर वीडियो पसंद आए, केबीएस से संबंधित कोई डाउट्स हो प्लीज़ कमेंट सेक्शन मेंशन कर देना। वैसे मैंने सारे डाउट्स को दूर कर दिए हैं। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना। जय हिंद, जय भारत।